हाई एव्रिवान वेलकम दूस्रीपीक प्लासीज कैस अच्छे रही है अच्छे रही है थान रखिये अपना आज आज हम डिस्क्स करेंगे घटना चकर से इस में जोग्राफी से लेटेट कॉस्ट तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं कुशन फरस्ट एक कंसेर दा फॉलि अच्छा कोशन है वीडियो को पोज कीजिए और इस कोशन का सब्सक्राइब कर लिए होगा तो देखें यहां पर आपकी जो फर्स टेप्मेंट है यह भी बिल्कुल सही हो जाएगी लेकिन फर्ट स्टेटमेंट यह गलत है तो अकॉर्डिंग टूप्शन आपका यहां पर यह उप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा तो देखें जो हैं वह एक तरह से वैरी करते रहते हैं सन के चारों मतलब और और बिट करते रहते हैं और बहुत ही स्माल साइज के हैं कुछ जो हैं वह उनका डायमेटर हमें थाउजन किलोमेटर के आसपास देखने को मलता है और ज कुछ का डायमेटर बहुत ही स्माल है कुछ का डायमेटर यहां पर थाउजन किलोमेटर के आसपास हमें देखने को मलता है तो आपने दिहान रखने मार्स एंड जूपिटर के इन बिट्रीन है अगर आपने जोग्रफी फॉर ऑल के मेरे सभी सभी सेशन देखें और फस्ट नेक्स्ट कोशन से पहले हमें क्विज डिसकस करेंगे और इस क्विज का अंसार मुझे आप वीडियो के अंत में दीजिएगा दा मुगाओ केव्स जिसको हम थाउजन बुदा केव्स भी कहते हैं यहां पर लगबग 500 टैंपल्स हैं आपको बताने कि जो मुगाओ केव्स ह तो एक केव है इसको बेसिकली आप कहां पर देखते हैं नहीं है और मून एक सैटलाइट है सन एक स्टार है और यहां पर अर्थ एक प्लैनेट है और यहां पर हमें given है कि earth basically हम earth को क्या कहते है Pluto को क्या कहते है और sun क्या है and moon क्या है वैसे मैं आपको answer बताई दिया बहुत easy question था देखे earth क्या है blue planet है तो यहां पर आप यहां इसको match किजो earth क्या है blue planet Pluto क्या है dwarf planet इसको हम 266 के बाद planet consider नहीं करते और उसके बाद moon क्या है जिसको हम solar system कहते हैं अच्छा एक कोशन पूछा जाता है कि जो sun है यह milky विग लेक्षी की कौन सी आम में है तो आपने यहाँ पर याद रखने है second आम और इसको हम क्या बोलते है और यहन आम ऐसे कोशन पूछे जाते हैं तो बहुत इसी था कोशन और यहाँ पर आपका सही option हो जाएगा option फिर्स लब option यह आपका इहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा चले इसकों बने कर पाएगे हैं मास जूपिटर सेटर्न अब देखें यहां पर अगर हम इसको मैं करें तो कौन से प्लैनेट की कौन सी सैटलाइट हो जाएगी तो यहां आपका जो मास है इसकी कौन सी सैटलाइट है यहां आप लिख लिजिए दिमोस तो यहां हम मास लिख लेते हैं और उसके बाद जूपिटर की कौन सी सैटलाइट है यूरोपा उसके बाद सैटरन की कौन सी सैटलाइट ह टिटानिया तो अकॉर्डिंग टू ओप्शन यहां पर आपका बी ओप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा अभी हम इसको थोड़ा सा डिटेल में डिसकस कर लेते हैं और यहां पर देखिए आर्थ के पास कितनी सैटलाइट हैं मेंस के पास कोई होती नहीं और मार्स के पास डो सैटलाइट्स है जूपटर के पास दूंगर हम और यहांРЕ दिखेंगे और कोश्चन में हम 62 ही ठीक करके आएंगे जो कि ऑफिशल नहीं हुआ है अभी के लिए आप 62 को ही ठीक करिएगा यूनिनस के पास 27 है नेप्चुन के पास 14 है प्लूटो के पास अभी के लिए 5 सेटलाइट्स हैं अब यह कुछ सेटलाइट्स हैं इनको हम अच्छे अगए असके बाद यह किसकी सेटलाइट हैं यह तो इसके बाद अंब्रेल होफ़ली मैं है अपन नाम सही ले रहा हूं और यह भी यूरेनस की ही सेटलाइट है उसके बाद चैरोन यह प्लूटो की हैं और यह बहुत बार कोश्चन पूछा गया है और इवन यह भी कोशन गिवन है उसके बाद लैपेटर्स यह किसकी सेटलाइट है यह सेटरन की है यह कोशन आज तक नहीं आया है लिकिन अच्छा कोशन इसको आप ध्यान दखीएगा उसके बाद भूब भी बहुत इंपर्टेंट है यह उनेनिस की सेटलीट है और रिया से लेटेड ऐसे कोशन पुछा जाता है कि बताइए सेट्रन की सेकंड आर्जे सेटलाइट कौन से हैं तो आपने याद अखने दिया उसके बाद टिटानिया यह हम और डिकवर कर चुके हैं यूरेनेस की सेटलाइट है और ट्री ट्रॉन नेप्चुन और नेप्चुन की सिरफ एक सेटलाइट पुछी जाती है उसके बाद एक यूरोपा यह भी हम डिसकस कर चुके हैं जूपिटर की सेटलाइट है और मून तो आप सब जानते ही है हमारे प्यारे अर्थ की सेटलाइट है और लो यह किसकी सेटलाइट है यह भी जूपिटर की स सबसे बड़ी सैटलाइट है और यह सबसे बड़ी सैटलाइट है तो आपको याद रखिए सभी सब्सक्राइट है और यह इस सब्सक्राइट पूछ से जाते हैं चलिए नेक्स कोशन पर चलते हैं तो तीन स्टेट्मेंट हमारे बस गिवन है फर्स स्टेट्मेंट क्या कहते ह और यहां पर आपकी जो फर्स स्टेट्मेंट है यह बिल्कुल सही है बल्कुल बंटे धों अल्ट इज लोन आपका पर जो होती है उसको observe कर लेते हैं और खेर तभी हम अर्थ पे सर्वाइब कर पाते हैं अगर ट्रेक्ट लिए अल्टर वैजट जो रेडियेशन से हो संसे अर्थ पर आएंगी तो इसे स्किन ने का हमें खत्रा रहेगा तो काफी ज़्यादा डैमेज हो जाएगा तो यहां पर आपकी जो फास्ट अं काफी स्टेट्मेंट यहां बिल्कुल सही हैं तो आप्शन बीज देख लेति हैं वह देख लेते हैं और अभी के लिए हमने जो इंडिया काफी डिटेल में कवर कर वाया था अगर आपने को सेशन देखा होगा तो यह कुछन आपके लिए बहुत एजी है तो इस कोशन को आप पहले खुछ से कि अगर हम इंडिया में रहते हैं तो हमें इंडिया के बारे में पता होना चाहिए देखें कंपिटिटिव एक्जाम्स में आप अगर मैप के पढ़कर जा रहे हैं तो डेफिनेटली आपको काफी लंबे समय तक जात रहेगा तो यहाँ पर फर्स स्टेटमेंट आपकी बिल् से ही हो जाएगा और यह जो हमारा फर्स सेशन था मैप स्लीपी उसी की ही एक स्लाइड है जो यहां मैं आपके साथ शेर कर रहा हूं तो आपको यह पता हो ना चाहिए चाइना के साथ कौन-कौन से स्टेट्स वाटर शेर करते हैं जम्मू एंड कश्मीर यहां आप लदाग भी लिख सकते हैं क्योंकि अब ये अलगल लग युनियन डेरेटली है उत्त्रा खंड हिमाचाल परदेश शिक्खकेड और उसके बार नेपाल उत्तरपरदेश उत्रघंड वेस्ट मैंगावण द्सिक्खकड वेस्ट मैंगावस काल देख़ें have a थार्दक और अ काल्चछ यहां मान के चलेंगे कि अफगानिसान के साथ भी इंडिया का बॉर्डर टेच करता है ठीक है और पाकिसान के साथ जमुएंड कश्मीर पंजाब गुज्राथ एंड राजेसार तो यह जो आपको यहां पर बॉर्डर से यह पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी कंट्रेस के साथ कौन-कौन से हमारे स्टेट के बॉर्डर टच करते हैं और आज जो हमने यहां पर एक विस डिसक्स एक बार इसको देख लेते हैं तो इसका राइट अंसर हो जाएगा चाइना तो यहां ऑप्शन डी अगर आपने ठीक किया होगा तो डेफिनिटली यह कोशन आपका ठीक है तो फाइब कोशन हमने डिसक्स करें हैं आप देखे घटा जकर सेरीज हमने अगें स्टार्ट करें है और इसका मेन मोटिव यही है कि प्रिवेस एर कोशन का हमें बेस्ट कंपाइलेशन देखने को मिलता है घटा जकर में और इसके अकौर्डिंगली हम अपनी एक तरह से र चैनल पर मिल जाएगी जो एक्स्टा इंफ्रमेशन गीवन है उसको पढ़िए अगर उसमें से आपको कोई डाउट रहता है प्लीज कमेंट सेक्शन पर पोस्ट कीजिए इवन सभी की सभी लेक्चर्स जो पॉलिटी का सेशन है उसमें अगर आपका कोई डाउट है साइंस करते हैं कि हम अपने एक्जाम के लिए कितने अच्छे से प्रिपेर कर पारें तो नेक्स सेशन में बहुत जल्द मिलेंगी तब तक के लिए अपना ध्यान देखे थैंक्यू सो मच